सभी ग्राम वासियों को आज पंचायत राज दिवस पर मेरी बहुत बहुत शुपकामनाई महत्मा गांदी कहा करते थे कि भारत गांवों में बसा हुआ है लेकिन हम देख रहे हैं कि आज आज आदी के इतने सालों के बाद गांव और शहर के बीच खाई बढ़ती ही चली गई जो सुविधाए शहर में है क्या गांव उसका हकदार नहीं है क्या अगर बिजली शहर को मिलती है तो बिजली गांव के गरीब ये घर तक जानी चाहिए कि नहीं जानी चाहिए हर गांव में भी सरकार है लेकिन वो विखरा पड़ा हुआ है आवश्यक्ता यह है कि हम मिलकर के नेत्रों को दें हम तब तक गांव का विकाफ देंग कर पाएंगे जब तक हम गांव के प्रति गवरो और सम्मान का भाव कैदा नहीं करें है गांव तही करें तो दुनिया देखने के लिए आए ऐसा गांव बन सकता है एक तिहाई गावों में प्रधान महिलाए हैं क्या हम यह संकल्प कर नहीं सकते ताकि हमारे गावों में हमारे गरीब से गरीब बालग भी कुपोशन के शिकार नहों और उसके लिए हम चिंता कर सकते जितना महत्व दिल्ली की बड़े से बड़ी संसत्का है उतना ही महत्व यह मेरे गावों की संसत्का है और इसलिए ग्राम सभा को भी बल देने की आवशक्ता है गाउं का अर्थकारन ताकतवर बनेगा तभी देश का अर्थकारन ताकतवर बनेगा जब तक गाउं के गरीब की खरीच शक्ति नहीं बढ़ती देश की एकोनोमी में बल नहीं आता है आज से हम शुरू करे अब रुकना नहीं है ठकना नहीं है अब राम चलते रहना है गाउं के सपनों को पूरा करके रहना है